हेलो दोस्तों, welcome to otp channel online tech platform में आप सभी का स्वागत है। जैसे कि लास्ट क्लास में हमने समझा था HLOOKUP क्या होता है और उसका एक एग्जांपल देखा था। आज मैं आप सभी को उसी का एक दूसरा एग्जाम्पल दूसरे तरीके से लगाना सिखाने जा रहा हूं। तो चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं और HLOOKUP को एक और एग्जाम्पल के माध्यम से हम समझते हैं कि कैसे उसका इस्तेमाल किया जाता है। HLOOKUP प्रैक्टिकल 2, जैसे कि यहाँ पर एक मैंने डेटा बनाया है दोस्तों, आप देख पा रहे होंगे डेटा, मैं जूम करता हूँ थोड़ा। यहाँ पर डेटा है कि कुछ स्टूडेंट्स के नाम दिए गए हैं, उनके क्लास दिया गया है, रोल नंबर दिया गया, उसके बाद फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, इंग्लिश और टोटल उनके कितने मार्क्स आए हैं ये सब दिया गया है। और आप सभी को पहले ही मैं बता चुका हूँ, फिर बता रहा हूँ कि जो HLOOKUP है वो horizontally काम करता है, यानी कि हम उसको जब रो के हिसाब से उसको formula लगाने के बाद एक वैलिडेशन दे देते, डेटा तैयार करेंगे। और मैं समझाता हूँ कैसे, मतलब कि आपको बताना चाह रहा हूँ। जैसे कि जूम कम कर लेते हैं थोड़ा सा और इसके नीचे ही समझते हैं दोस्तों कि HLOOKUP का सेकंड एग्जांपल किस तरीके से काम करता है। जैसे कि यहाँ पर ये है, सब डिलीट कर लेते हैं हम, ये डिलीट कर लिया और ये भी डिलीट कर लिया। जैसे एग्जांपल के तौर पर मैं आपको यहाँ पर बताने जा रहा हूँ, ये थोड़ा हाईलाइट कर लेता हूँ इस एरिया को। होम में जाइए और पेंट बटन में जाके बैकग्राउंड को हाईलाइट कर सकते हैं, अलग से मतलब देखने और समझने के पर्पज़ से हम कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर जो हमारे बॉक्स है वो ऑल बॉर्डर कर देता हूँ ताकि दिखाई देंगे। तो यहाँ पर जैसे है, सबसे पहले क्या करना होगा, इतनी बड़ी लिस्ट है हमारे पास, एक जो है डाटा वैलिडेशन तैयार करना होगा। तो मान लीजिए मैंने यहाँ पर सेलेक्ट किया इस सेल को और आपको क्या करना है, इसमें डेटा वैलिडेशन तैयार करने के लिए व्यू में जाना है, ये डेटा में जाना है। डेटा में जाने के बाद डेटा वैलिडेशन नाम का एक ऑप्शन है डेटा टूल्स के अंदर, इस पर डेटा वैलिडेशन पर क्लिक करना है। आफ्टर डेट क्या करना है, यहाँ पर सेटिंग के अंदर एक डायलॉग बॉक्स ओपन हुआ है, सेटिंग में एनी के जगह लिस्ट करना है, क्योंकि हम एक ड्रॉप डाउन लिस्ट तैयार कर रहे हैं। सोर्स लिस्ट तो ले लिया, सोर्स की कौन सा चाहिए हमें, तो हमने horizontally सोर्स ले लिया, ये class, roll number, physics, chemistry, math, total पूरा ले लिया और ओके कर दिया। एक यहाँ पर ड्रॉप डाउन लिस्ट तैयार हो गई। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये नाम, क्लास, रोल नंबर के हिसाब से तैयार हो गई। अब यहाँ पर आगे HLOOKUP formula लगाएंगे दोस्तों। कैसे लगाएंगे कि HLOOKUP का formula लिखेंगे equal to H L double O lookup. After that क्या, क्या पूछा है, lookup value. तो lookup value हम किसकी ले रहे हैं इस बार, यहाँ इस सेल की ले रहे हैं। फिर कोमा लगाएंगे, कोमा लगाने के बाद table ऑफ एरे लेना है। टेबल किस टेबल से, यानी कि इस पूरे टेबल से हमें जो वैल्यू हमें दिखाई जाए वो पूरे टेबल से दिखाई जाए, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, कोमा लगाना है, रो इंडेक्स नंबर। तो आप क्या देखना चाहते हैं ये बताना है कि मैं चाहता हूं कि ये किस रो क्या, जैसे कि यहाँ पर लिखा है ममता प्रसाद। सपोज़ कीजिए मैं ममता प्रसाद का डेटा देखना चाहता हूँ तो किस रो रो में कितने नंबर पे यहाँ से गिनेंगे? One, two, three, four, five, six. Six number पे है तो रो नंबर मैंने डाला सिक्स और फिर से कोमा लगाना है। आफ्टर दैट कह रहा है कि वही ट्रू और FALSE वैल्यू तो ज़ीरो लगाइए मतलब ट्रू है और ब्रैकेट बंद कर दीजिए। ब्रैकेट को क्या करना है हमें? क्लोज करना है। जैसे ब्रैकेट क्लोज और एंटर मारेंगे, हमारा जो है वैल्यू क्या आया? एन ए आया। क्यों आया दोस्तों? घबराने की कोई बात नहीं है, क्योंकि हमारी जो यहाँ डाटा वैलिडेशन एक लिस्ट तैयार करी थी, यहाँ पर हमने कोई ऑप्शन नहीं डाला है इसीलिए। अब जैसे ही सिक्स नेम पर क्लिक करेंगे तो नाम आ गया। यहाँ पर किसका? ममता प्रसाद का। हमने क्या कहा था? ममता प्रसाद का देखना है। नाम के बाद ममता के क्या देखना चाहते हैं? वो क्लास कौन सा है? इलेवेंथ क्लास है, ये भी आ गया। उसका रोल नंबर कितना है? इतना है। रोल नंबर आ गया। फिजिक्स का मार्क्स कितना है? फोर्टी। कैसे मैच करेंगे? तो आप देखिए कि जो formula काम कर रहा है वो इस तरीके से कर रहा है, horizontally गया है वो कि कहाँ पर? फिजिक्स में। फिर उसके बाद छठे रो में गया है तो one two three four five six, forty number है। और किसके? फिजिक्स में। तो फिजिक्स का फोर्टी नंबर दिख रहा है तो सही है। इस तरीके से ममता का हमने केमिस्ट्री का देखना है तो केमिस्ट्री का सेवेंटी फाइव है। इस प्रकार से ये जो रिजल्ट है देख रहा है, ये मैथ का दिखा दिया, इंग्लिश का दिखा दिया। और आप चाहते हैं कि एक ही साथ मैं उसका सब कुछ देख लें तो आपको ना ड्रॉप डाउन उतने बार बनाना पड़ेगा। नाम, रोल नंबर या रोल नंबर और क्लास नहीं देखना चाहते, मार्क्स का देखना चाहते हैं तो यहाँ पर ड्रॉप डाउन हमें कितने बार, एक दो तीन चार बार ड्रॉप डाउन और तैयार करनी पड़ेगी। कैसे डाटा वैलिडेशन में जाना है, लिस्ट में जाना है, लिस्ट पर क्लिक करना है, सोर्स जो है वो क्या है, सोर्स हमारा अब हम चार का ले लेते हैं, सिर्फ इतना ही चाहिए टोटल, और इसका या एक का चाहिए तो एक का ले सकते हैं, तो मुझे इतना ही क्या चाहिए, तीन बार और चाहिए, तो ये सोर्स का ले लिया। formula लगाना पड़ेगा, formula में क्या चेंजिंग होगी, जो पहले HLOOKUP का formula लगाया था दोस्तों उसी में चेंजिंग करेंगे, बस थोड़ा सा चेंजिंग होगा। यहाँ पर जब लगाएंगे हम तो क्या चेंजिंग होगा, लिखेंगे इक्वल टू HLOOKUP, ठीक है, और इस बार lookup value क्या होनी चाहिए, lookup value मेरी ये होगी, और कोमा लगा लिया। इसके बाद table array क्या रहेगा इस बार, table array पूरे table array से मैच चाहिए मुझे, पूरे table array ले लिया, और कोमा row इंडेक्स क्या होनी चाहिए, किस रो का, यानी किसका देखना चाह रहे हैं इस बार। तो मैं क्या, मैंने बोला कि रो जो है आप दिखाइए, ये संजय कुमार का एक दो तीन नंबर, तीन नंबर वाले व्यक्ति का हमें आ, क्या दिखाना है आपको, दिखाना है और साथ ही साथ कोमा लगा के फिर ज़ीरो लगा के आप इस formula को क्लोज करेंगे, एंटर मारेंगे। और यहाँ पर नहीं दिखाया क्यों? क्योंकि यहाँ पर आप तीन नंबर का मैंने दिया है, उस तीन नंबर वाले के क्या फिजिक्स का मार्क्स देखना चाहता हूँ। तब तीन नंबर पर ये तो पता नहीं मैंने देखा था कि तीन नंबर पर कौन है, ये है संजय कुमार, इसका सत्तर नंबर है फिजिक्स में, बिल्कुल सही है। तो इस तरीके से तीन चार बार बनाएंगे तो नाम के वाइज कर सकते हैं, क्योंकि इसमें नेम वाला भी लिया मैंने, तो नेम वाले पर जैसे नेम क्लिक करा, ममता प्रसाद, इसका फिजिक्स का मार्क्स कितना है सत्तर। देखिए ममता प्रसाद के क्या सत्तर नंबर हैं। यहाँ पर अगर ममता प्रसाद का हम देखें तो क्या इसके सत्तर नंबर है फिजिक्स में, तो ये वाला रो देखिए और इसका जो फिजिक्स में फोर्टी है। तो ये क्यों नहीं किया, इस पर काम किया है दोस्तों, यही है जो हॉरिजॉन्टल लुकअप जो है, क्यों जो मैंने बताया था थ्योरी में ज़्यादा जो है इम्पोर्टेंट नहीं है वी वर्टिकल वी लुकअप के कंपेयर में, क्योंकि ये horizontally काम करता है और अभी भी ये horizontally काम कर रहा है। यहाँ पर मार्क्स सिर्फ उन्हीं का दिखा रहा है जिसके लिए मैंने ये formula लगाया है, ममता प्रसाद का नहीं दिखा रहा है, क्यों? क्योंकि हॉरिजॉन्टल काम कर रहा है ये। तो इस प्रकार से यहाँ ममता प्रसाद का आप यहीं पर देख पाएंगे, नाम देखा उसका रो फिजिक्स का मार्क्स देखना है तो फिजिक्स पर क्लिक कीजिए, फोर्टी आएगा, लेकिन नीचे जो दिखाएगा वो सबका दिखाएगा, लेकिन टोटल जैसे टू एटी एट दिखा रहा है अभी। टू एटी एट किसका है, two eighty eight column second third की बात, सॉरी रो थर्ड की बात कर रहा है ये। तो यहाँ पर जो भी डेटा दिखाएगा इस पर में हमने रो थर्ड दिया है इसलिए रो थर्ड का दिखा रहा है, और यहाँ पर रो सिक्स दिया है तो रो सिक्स का दिखा रहा है, बार बार डेटा जो दिखाएगा। तो इस प्रकार से ये जो है एक दो ऑप्शन पहले बताया मैंने, तीसरा जो है ये है HLOOKUP का जो तरीका है निकालने का और अप्लाई करने का, इस तरीके से भी कर सकते हैं। ये इन्हीं कुछ कॉम्प्लिकेशन के वजह से हॉरिजॉन्टल लुकअप ज़्यादा बेटर नहीं है कंपेयर टू वर्टिकल लुकअप। जब वर्टिकल लुकअप समझेंगे तो वो और इसके कंपेयर में क्या फैसिलिटी देता है दोस्तों वो भी बताऊंगा मैं आपको। आज की क्लास यहीं समाप्त होती है। Thank you so much watching this video. और ये सेकंड एग्जांपल था आ, किसका, HLOOKUP का, ये भी मुझे ऐसा है आप लोगों को समझ आया होगा। Thank you so much.